एक बार फिर से आपके सामने में एक नए वीडियो के साथ एक्टर एंड ओथर रंजेव कुमार जी हाँ दोस्तों आज एक्टिंग की बाते करेंगे मैं एक एक्टर हूँ दोस्तों आज तकरीबन 15 साल हो चुके हैं मुझे आगर मैंने काफी सारे सीरल्स में काम किया है एड़ फिल्मों में काम किया है दो-तिन फिल्मों में भी काम किया है लेकिन इन सब के बीच में जितना ज़्यादा जद्दो जहत के साथ मेरा समय वीता है और सिर्फ मेरा ही नहीं जो middle class के जो लोग होते हैं जो actor बनना चाहते हैं जैसे मैं और मेरे जैसे काफी सारे लोग जो यहाँ पर आये हुए हैं मुंबे में वो lack of knowledge अपनी जिंदगी बरबाद करते हैं मैं आपको suggest करूँगा कि अगर आप मुंबे आना चाहते हैं और फिल्मों में काम करना चाहते हैं और बहुत बड़ी सफलता पाना चाहते हैं तो आपको खूब knowledge प्राप्त करना होगा खूब मेहनत करनी होगा और आपके पास पैसे भी बहुत अच्छे होने चाहिए जी हाँ एक चलिए medium class family के साथ में सबसे बड़ा प्राप्लम यह होता है कि उनके पास पैसे बहुत कम होते हैं पूरी family का देख रिक करना होता है और उसके बाद अपने बेटे को या बेटी को जो मुंबई जाकर अक्टर बनना चाहते हैं उनको पैसे कहां से दे सबसे बड़ी problem यह हो जाती है दोस्तों अगर आप मुंबै आकर फिल्मों में काम करना चाहते हैं और बहुत बड़ा नाम कमाना चाहते हैं हिरो बनना चाहते हैं या बहुत बड़ा actor बनना चाहते हैं आपको इस गिधा मतलब अभिनय acting की बहुत अच्छी knowledge होनी चाहिए इसके लिए आपको theatre join करना चाहिए theatre में अपने आपको मांजना चाहिए परिपक्व होना चाहिए बहुत अच्छे से आपको practice करनी चाहिए अपने acting के उपर, voice के उपर किस तरह से dialogues को बोला जाता है ये सारी चीजें खुद बखुद ठीक हो जाएगा अगर आप theatre join करते हैं तो और मेहनत तो करनी ही आपको सबसे पहले तो आपको ज़ादा से ज़ादा आपको knowledge प्राप्त करनी चाहिए acting गिधा के बारे में दूसरी बात आप कितने अच्छे इंसान है जिया दोस्तों अगर आप बहुत अच्छे इंसान है तो ही आप लोगों की समवेदनाओं को समझ सकते हैं मतलब किस प्रस्थिती में कौन सा इंसान कैसा फील कर रहा है या फील कर सकता है अगर आप एक भिथारी को देखें और आपके अंदर दया भाव ना आए तो आप ये समझ लें कि आपको और समवेदन शील होना चाहिए जी हाँ अगर आप किसी रिच इंसान को देखते हैं अमीर आदमी को देखते हैं तो आपके अंदर एक अमीरी पन कर अहसास होना चाहिए जब आप एक कुटिल व्यक्ति को देखते हैं तो आपके अंदर भी उस कुटिलिता का भाव आना चाहिए और ये तभी आएगा जब आप दिल के कोमल हों ये तभी आएगा जब आप लोगों के बारे में सोचते हों ये तभी आएगा जब आपका observation बहुत अच्छा हो मतलब लोगों को देख कर आप उनकी भावनाओं को महसूस कर सकें और जो ऐसा कर सकता है वो बहुत ही अच्छा एक्टर बन सकता है और दुनिया भर का knowledge तो आपको होना चाहिए और सबसे अंत में आपके पास बहुत अच्छा पैसा होना चाहिए जी हाँ दोस्तों जीने के लिए पैसों की जरूद होती है दोस्तों आपके पास कम से कम इतने पैसे जरूर होने चाहिए कि मुंबे में आप एक से डेड़ साल या दो साल तक बिना कोई काम किये हुए रह सकते हैं असानी से क्योंकि कम से कम एक डेड़ साल दो साल तक का तो समय आपको लेकर चलना होगा अगर कुछ अच्छा करना चाहते हैं अपने लाइफ में तो दोस्तों ये वीडियो काफी लंबा हो रहा है तो इस वीडियो को मैं यहीं पर रोकना चाहूंगा ये बेसिक क्राइटेरिया है अगर कोई अक्टर बनना चाहता है उसके लिए तो बाकि नेक्स वीडियो में मैं अक्टिंग की बाते करता रहूँगा और आपको बहुत ही मदद मिलेगी अगर आप एक अक्टर बनना चाहते हैं नाम कमाना चाहते हैं तो एक गाइडलाइन के रूप में मैं वीडियो बनाता रहूँगा ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नौलेज मिल सके तैंक्यो दोस्तों तैंक्यो सो मच